एक छोटे से मोबाइल में जब ब्लाश्ट होता है तो कितनी तेज आग और धमाका होता है यह हम आपको दिखाते हैं तस्वीर में जवलपुर की जहां जयनती मोबाइल कॉंपलेक्स में मोबाइल सुधारने के दौरान ब्लाश्ट हो गया अच्छी बात यह थी कि इस घटना में किसी को चोट नहीं आई पर मोबाइल ब्लाश्ट के साथ निकली आग ने समूची कॉंपलेक्स में दहसत का मोहौल बना दिया था बताया जा रहा है यह वीडियो कुरुवार का है जानकारी के मुताविक कुरुवार की सामको जयनती मोबाइल कॉंपलेक्स में एक व्यक्ति अपना मोबाइल बनवाने आया था दुकानदार उसे बताता है कि मोबाईल की बैक्टरी खराब हो गई है और उसे बदलना होगा इस दोरान जब दुकान संचालक मोबाईल को खोल कर उससे बैक्टरी निकाल रहा होता है कि तभी एक जोड़ार धमाके के साथ मोबाईल में आग लग जाती है अच्छी बात यह थी कि घटना में किसी भी व्यक्टि को चोट नहीं आई मोबाईल ब्लाश्ट का यह वीडियो दुकान में लगे CCTV कैमरे में कैद हुआ है दुकान संचालक ने बताया कि उसने अभी तक सैक्डो मोबाईल बनाए है इस तरह की घटना तब होती है जब बैक्टि को अधिक समय तक चार्ज किया जाता है मोबाईल सुधारक की माने तो कभी भी मोबाईल को अधिक चार्ज ना करें जैसे ही आपको लगता है कि बैक्टि खराब हो रही है उसे तुरंत बदल दें अगर समय रहते मुबाइल पर ध्यान नहीं दिया गया तो हो सकता है कि मुबाइल चार्ज करते समय या फिर पॉकेट में रखे हुए मुबाइल में ब्लास्ट हो जाए और बड़ी दुरगटना आपके साथ घट जाए